जब मेटिंग में शेलेक्शन किया गया था उसमें मैं भी था जैपुल में मैंने बनाई राम जी की प्रेणा से जो मेरे को राम जी ने दिया वह काम चलता रहा है और यह पूर्ण रूप से तयार होके और मैं यह लेकर आए इसमें प्रतिमा में राम जी का और विश्नु का समावेश है बाल रूप में राम तो हैं लेकिन भाव इसमें विश्नु जी के दिखते हैं तो वो सब मैं यह मैंने नहीं बनाई यह राम जी नहीं बनवाए है झाल झाल यह जो मूर्तियाने जैपूर से बनके आई है में नाम चंद्रिश पांडे है और जब यह मीटिंग में शेलेक्शन किया गया था उसमें मैं भी था लेकिन मेरी वाइफ को अटेक आने की वज़े से मैं यहां नहीं बना पाया तो जो बेक्ति यहां ही बनाएगा उसकी मूर्त स्थापित की जाएगी यह शर्त नहीं थी हमारे साथ तो मैं यह नहीं बना पाया लेकिन जैपूर में मैंने बनाई वो भी स्री राम जी की यह प्रेणा से जो मेरे को राम जी ने दिया वो काम चलता रहा है और यह पूर्ण रूप से तयार होके और मैं यह लेका हूँ और और कहीं सालों से आप जुड़े हैं इसलिए मापकी बावना के अदर करके मैं इस मूर्ति को यहां रख रहा हूँ सब लोग दर्शन करें और जो भी राय होगी वो बात में देख लेंगे लेकिन अभी तो यह मूर्ति महां इस्ताफित होने के योग यह नहीं है क्योंकि हम सकती है कि राम इजे विश्नु या शीवा भी बोल सकते हैं लेकि इसमें प्रतिमा में राम जी का और विश्नु का समावेश है बाल रूप में राम तो हैं लेकिन भाव इसमें विश्नु जी के दिखते हैं वो मैं तो वो सब मैं यह मैंने नहीं बनाए यह राम जी नहीं इनके साथ हनुमान जी भी हैं वह मैं मेरी इच्छा से लेका हैं क्योंकि जा राम है वह हनुमान है और हनुमान जी हमेशा राम का ध्यान में रहते रहें तो उसी के रूप में लेका है हुए ठाकूर जी के चरन है ये स्षिरी राम लल्ला जी के चरने से लेके सिर्द पर तक इक्याउन इन्ची के हैं जो फाइनल हुआ था तो वो ही मैंने साइज को रखा है और जो पीछे प्लेट मार्वल टू मार्वल जो है यह करीबन मेरे है साथ फिर से एक दो इंची कम है मुश्कित